Carol और Lacy जो हैं वो दोनों पार्टनर्स थे। उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपनी firm को डिसॉल्व कर देंगे। और आपसे कहा गया है बच्चों कि जर्नल एंट्रीज पास करिए फॉर the following transactions. और ये हमें बता चुके हैं कि ये लोग अपनी सारी जो एसेट्स हैं और जो external liabilities हैं उनको पहले ही realisation account में डाल के क्लोज कर चुके हैं। ठीक है बच्चों, अब वो ट्रांजैक्शंस क्या हैं जिनके लिए आपको एंट्रीज बनानी है, आइए वो देख लेते हैं। पहले, अ, ट्रांजैक्शन नंबर वन देखते हैं। इन्होंने कहा है कि Carol ने आधी investments को, जिनकी टोटल वर्थ थी रुपीज थर्टी थाउजेंड, दो परसेंट डिस्काउंट पे लिया है। ठीक है बच्चों, तो investments की टोटल वर्थ है रुपीज थर्टी थाउजेंड, इनकी आधी investments जो हैं, यानी कि पंद्रह हजार की जो investments हैं, उसको Carol ने दो परसेंट डिस्काउंट पे लिया है। तो पंद्रह हजार का दो परसेंट कितना होता है बच्चों? थ्री हंड्रेड। यानी Carol ने उन आधी इन्वेस्टमेंट को लिया होगा फॉर रुपीज फोर्टीन थाउजेंड सेवन hundred. ठीक है बच्चों, और जब भी पार्टनर किसी एसेट को टेक ओवर करता है तो उसका कैपिटल अकाउंट डेबिट हो जाएगा और realisation account credit होगा। याद रखिएगा, एसेट को क्रेडिट मत करिएगा। तो इसकी एंट्री बनेगी Carol's capital account debit to realisation account. अब बची आधी इन्वेस्टमेंट यानी पंद्रह हजार की इन्वेस्टमेंट, उसको बेच दिया गया at a profit of 18% of book value. Clear बच्चों? तो बचे, जो बची हुई पंद्रह हजार की इन्वेस्टमेंट है उनका अठारह परसेंट प्रॉफिट निकालिए और उनमें ऐड कर दीजिए। ठीक है बच्चों, जो आएगा वो उनका सेलिंग प्राइस होगा और उस पर एंट्री बनाई जाएगी। तो पंद्रह हजार का अठारह परसेंट होता है बच्चों, अ, दो हजार सात सौ। ठीक है बच्चों, तो पंद्रह हजार प्लस दो हजार सात सौ हो गया सत्रह हजार सात सौ, और इन investments को बेचा गया है तो उसकी एंट्री बनेगी bank account debit to realisation account. ठीक है बच्चों, तो ये दो एंट्रीज बनी है हमारी। आइए पहले इन दो एंट्री को बना लेते हैं फर्स्ट पॉइंट से जुड़े हुए, फिर सेकंड पॉइंट को डिस्कस करेंगे।
जिस इन्वेस्टमेंट को Carol ने टेक ओवर किया उसकी एंट्री है Carol's capital account debit to realisation account 14,700, 15,000 में से उनका 2% हटा दिया, ये आ गया 14,700। ठीक है बच्चों, और जो इन्वेस्टमेंट बेची गई है उसकी एंट्री है bank account debit to realisation account. तो 15,000 में उसका 18% जोड़ दिया जो कि आया 2,700। ये एंट्री बनी 17,700 से। क्लियर बच्चों, ये फर्स्ट पॉइंट की entries. Now come to the second point. Second point में कहा है कि Lacy जो है उसको रेम्यूनरेशन दिया जाएगा फॉर रुपीज 13,000, उसे 13,000 का रेम्यूनरेशन दिया जाएगा। रेम्यूनरेशन यानी आप कमीशन कह सकते हैं। और किस काम के लिए दिया जाएगा? ताकि जो dissolution से जुड़ा हुआ काम है वो उसको निपटा दे, और कोई भी जो realisation से जुड़े हुए एक्सपेंसेस होंगे वो अब Lacy को ही बेयर करने हैं, यानी वो उसकी जिम्मेदारी है उन एक्सपेंसेस को पे करना। ठीक है बच्चों, अब realisation से जुड़े हुए खर्चे जो हैं वो हुए थे 5,000, और उन खर्चों को Lacy ने नहीं पे किया, firm ने पे किया, जबकि जिम्मेदारी उनकी Lacy की थी। तो इस पॉइंट्स के साथ भी बच्चों दो एंट्रीज जुड़ी हुई हैं। पहली एंट्री तो है Lacy के कमीशन की या रेम्यूनरेशन की, जिसकी एंट्री बनती है realisation account debit to Lacy's capital account 13,000 से। ठीक है बच्चों, और अगर ये 5,000 के एक्सपेंसेस Lacy ने खुद पे कर दिए होते तो हम इसकी कोई एंट्री नहीं बनाते, पर क्योंकि Lacy ने ये खर्चे नहीं पे करे हैं, ये firm ने पे करे हैं, तो firm इन 5,000 रुपये को Lacy के अकाउंट से डिडक्ट कर देगी और उसकी एंट्री बनेगी, अ, Lacy's capital account debit to bank account. ठीक है बच्चों, तो आइए पहले इस पॉइंट की दोनों एंट्रीज बना लेते हैं, फिर अगले पॉइंट पे आते हैं। तो बच्चों हमारी पहली एंट्री बनी realisation account debit to Lacy's capital account, ये उसके रेम्यूनरेशन के लिए है, ये बनी है रुपीज 13,000 से। और अगली एंट्री जो बनाई गई है Lacy's capital account debit to bank account, ये बनाई गई है उस रुपीज 5,000 के एक्सपेंसेस के लिए जो पे तो Lacy को करने चाहिए थे लेकिन पे firm ने करे हैं। That's why हमने Lacy के कैपिटल अकाउंट को डेबिट किया और बैंक अकाउंट क्रेडिट कर दिया। और ये बैंक अकाउंट firm का था जो 5,000 एक्सपेंसेस पे करने से कम हो गया है, that's why उसे क्रेडिट किया गया। ठीक है बच्चों, आइए बच्चों पॉइंट नंबर 3 देख लेते हैं। Carol जो है उसने firm को लोन दिया था रुपीज 89,000 का।
ठीक है, ये लोन उसने firm को दिया था जिसे firm ने लौटा दिया है। ठीक है बच्चों, तो देखिए बच्चों, पार्टनर का लोन Realisation account में डाल के क्लोज नहीं किया जाता है। ठीक है, केवल एक्सटर्नल लायबिलिटीज को ही Realisation account में डाल के क्लोज किया जाता है। तो Carol, Carol का जो लोन है वो अभी तक क्लोज नहीं हुआ था, वो अब क्लोज होगा उसको पैसा देने से। लोन एक लायबिलिटी है, Carol का लोन जो उसने firm को दिया है, लायबिलिटी जब पे कर देंगे तो लायबिलिटी डेबिट हो जाएगी और उसको पे करने से firm का बैंक अकाउंट भी कम हो जाएगा, इसलिए बैंक अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा और इसकी एंट्री बनेगी Carol's loan account debit to bank account. ठीक है बच्चों, तो Carol's loan account debit to bank account 89,000 जितना उसका लोन था। क्लियर बच्चों? Now come to the fourth entry, बल्कि ये कहें कि फोर्थ ट्रांजैक्शन। तो फोर्थ ट्रांजैक्शन कुछ ऐसी है, Lacy agreed to pay off her brother's loan जो कि था 13,000 का, और वो उसको 5% डिस्काउंट पे पे करने के लिए तैयार है। तो याद रखिएगा बच्चों, जो Lacy के ब्रदर का लोन है वो एक एक्सटर्नल लायबिलिटी है जिसे हम Realisation account में डाल के पहले ही क्लोज कर चुके हैं। ठीक है, तो जब ये पे किया जाएगा, चाहे Lacy पे करे चाहे firm पे करे, हमें Realisation account को डेबिट करना है, उसके ब्रदर लोन को नहीं। ठीक है, और ये जितने का पे किया जाएगा सिर्फ उस अमाउंट से एंट्री बनेगी, हमें जो डिस्काउंट मिलेगा वो हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे। जिन एसेट्स और लायबिलिटीज़ को हम Realisation में डाल के क्लोज कर चुके होते हैं उन पे कोई डिस्काउंट अगर मिलता है तो हमें वो नहीं रिकॉर्ड करना होता है, हमें सिर्फ पेमेंट रिकॉर्ड करना होता है जो हमें देना पड़ा या जो हमें मिला। तो 13,000 का 5% होता है बच्चों 650, 13,000 में से 650 माइनस करेंगे तो बचेगा 12350। ठीक है बच्चों, और एंट्री बनेगी realisation account debit to Lacy's capital account, क्योंकि ये लोन firm ने नहीं पे किया, Lacy ने पे किया है। और पार्टनर के बिहाफ पे अगर कोई पार्ट सॉरी firm के बिहाफ पे अगर कोई पार्टनर किसी लायबिलिटी का पेमेंट करता है तो हम उसकी कैपिटल अकाउंट को इंक्रीज कर देते हैं, इसलिए Lacy जो है वो क्रेडिट हो जाएगी और Realisation account debit होगा। ठीक है, क्योंकि पार्टनर का जो ब्रदर का लोन है वो ऑलरेडी हम Realisation में पहले डाल के क्लोज कर चुके थे। एंट्री बनेगी 12350 से। ठीक है बच्चों, तो ये एंट्री बन गई realisation account debit to Lacy's capital account. हमने 13,000 का 5% जो कि 650 होता है उसे माइनस कर दिया और अमाउंट आया 12350।
उससे एंट्री बनाई है। एक्सटर्नल लायबिलिटी जो पहले ही realisation में डाल के क्लोज कर दी गई है, उसके पेमेंट का डिस्काउंट रिसीव कहीं रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा, इस बात को याद रखिएगा बच्चों। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हमारी ये सारी एंट्रीज कंप्लीट हो जाती हैं। एंड मैं उम्मीद करता हूं बच्चों कि आपको ये चारों एंट्रीज का एक्सप्लेनेशन अच्छी तरह से समझ में आया होगा। चारों एंट्रीज ना कह के मैं चारों ट्रांजेक्शन्स कहूँगा जो तुम्हें दे रखी थी। ठीक है बच्चों, एंट्रीज तो हमें इन ऑल छः बनानी पड़ी है। ठीक है बच्चों।